सो गाइस, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप telegram यूज़ करते हैं और telegram अकाउंट को आप परमानेंटली डिलीट करना चाहते हैं तो आप अपने telegram अकाउंट को डिलीट कैसे करेंगे। आज की वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ, यहाँ पर आपको करके दिखाऊंगा। तो इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो जैसे कि आप देख सकते हैं, telegram को आपको ओपन करना है अपने अकाउंट को डिलीट करने के लिए। देन उसको यहाँ पर थ्री लाइंस देखने को मिल रही हैं आपको लेफ्ट साइड में ऊपर, इस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको सेटिंग्स देखने को मिल रही हैं, सेटिंग्स पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप सेटिंग पर क्लिक करेंगे, स्क्रॉल करना है नीचे की तरफ, यहाँ पर आपको telegram एफ ए क्यू देखने को मिल रहा है सेकंड लास्ट, इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पेज पर क्लिक करेंगे आप डायरेक्टली यहाँ पर आ जाएंगे। यहाँ पर आने के बाद आपको ऑप्शन देखने को मिल रहा है general, Telegram basics, group, user name and time, security, secret chats, your account. यहाँ पर यूर अकाउंट में आपको आपके अकाउंट से रिलेटेड जितनी भी सेटिंग्स है देखने को मिल जाएंगी। Who can see my phone number, सब यहाँ से आपको देख करने को मिल जाएगा। डिलीट your Telegram account, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। तो जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ, ऊपर यहाँ पर लिखा आ चुका है, देख सकते हैं, you will need to delete that account, how do I delete my account. यहाँ पर डीएक्टिवेशन पेज है, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक कर लेंगे आप रिडायरेक्ट हो जाएंगे इस पेज पर। जैसे आप इस पेज पर रिडायरेक्ट, रिडायरेक्ट हो जाएं, आपको यहाँ पर नंबर डालना है अपना, तो मैं नंबर डाल देता हूँ। सो गाइज, नंबर मैंने डाल दिया है। एक बात का आपको ध्यान रखना है, जब भी आप अपना नंबर डालें तो कंट्री कोड ज़रूर यहाँ पर डाल दें। जैसे मेरा कंट्री कोड प्लस नाइन वन है तो मैंने डाल दिया है। उसके बाद नेक्स्ट पर मैं क्लिक कर देता हूँ। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर मुझसे confirmation code मांग रहा है, तो जैसे मैं यहाँ पर कोड डाल दूँगा, आपके पास जो है कोड रिसीव हो जाएगा। आपको देख सकते हैं ये कोड है, कुछ इस तरह से आपको रिसीव हो जाएगा आपके नोटिफिकेशन में। ये देखने को मिल रहा है आपको, कुछ इस तरह से आपको देखने को मिल जाएगा। या फिर मैं आपको बताता हूँ, यहाँ से आपको वो कोड डालना होगा और साइन इन पर क्लिक कर देना है। सो गाइज़, मेरे पास जो है confirmation code आ चुका है, तो यहाँ पर confirmation code मैं डाल देता हूँ। सो गाइज़, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने confirmation code डाल दिया है। साइन इन पर आपको क्लिक कर देना है। साइन इन पर जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पर आ जाएगा सेकंड पेज, यहाँ पर लिखा हुआ है डिलीट योर अकाउंट। यहाँ पर आपसे फ़ोन नंबर मांग रहा है, फ़ोन नंबर आपको लिखना है। वैसे तो ऑलरेडी यहाँ पर फ़ोन नंबर डला हुआ है आपका। वाई आर यू लीविंग, यहाँ पर आप आ, कोई रीज़न भी दे सकते हैं, नॉट इंटरेस्टेड, ये लिखना है आपको, डिलीट माई अकाउंट पर क्लिक कर देना है। इसके बाद ये आपको दिखाएगा yes delete my account, nope I will give it another try. तो आप यहाँ पर यस डिलीट माई अकाउंट पर क्लिक कर देना है आपको। देख सकते हैं your account was successfully deleted from our system, come back soon. तो आप यहाँ से।